Hey everybody, welcome back to learn to compete. My name is Hardev Singh Thakur और आज हम जिस टॉपिक की बात करेंगे वो है factor pricing. देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ज़्यादा बच्चे इस टॉपिक की डिमांड करते रहते हैं, तो आपने पूरा फोकस लगा के इस टॉपिक को समझना है, क्योंकि होता क्या है, हम एक जगह उस टॉपिक को समझते नहीं है, फिर उससे रिलेटेड हम दस पंद्रह वीडियो देख लेते हैं, उसके बाद भी हम क्या करते हैं, रट्टा मार के चले जाते हैं। तो शुरू करते हैं। देखिए factor pricing जो वीडियो है ये सेकंड वीडियो है। इससे पहले वाली वीडियो जो हमने करी है वो हमने करी है marginal productivity theory of distribution. Okay, वो पहली वीडियो थी, तो अगर आपने नहीं देखी आप उसे जाके देख सकते हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम factor pricing कैसे करते हैं डिफरेंट डिफरेंट मार्केट सिचुएशन में, कि perfect competition कभी फैक्टर market में है, perfect competition product market में है, हो सकता है इम्परफेक्ट कंपटीशन प्रोडक्ट market में है, लेकिन perfect competition factor market में है। तो ऐसी ऐसी सिचुएशन में हम factor pricing कैसे करते हैं वो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे। ओके, तो मेन क्वेश्चन आता है कि factor pricing की हमें जरूरत क्यों है, factor pricing थ्योरी पढ़ने की जरूरत क्यों है, क्योंकि हमने प्रोडक्ट प्राइसिंग करी हुई है, तो क्यों ना प्रोडक्ट प्राइसिंग वाले रूल ही इसमें लगा दिए जाए factor pricing में। ऐसा क्यों है कि हम factor pricing थ्योरी अलग से पढ़ते हैं? देखिए इसका दो मेन कारण है। पहला कारण ये है कि जो factor pricing है, फैक्टर्स की डिमांड जो होती है वो होती है डिराइव्ड डिमांड। डिराइव्ड डिमांड का क्या मतलब है कि ऐसा नहीं है कि हम जो लैंड लेबर खरीदते हैं ये डायरेक्ट हमें क्या करती हैं, सेटिस्फेक्शन प्रोवाइड करती हैं, ऐसा नहीं होता। लैंड लेबर जो है वो प्रोडक्ट बनाती हैं और वो प्रोडक्ट हम खरीदते हैं, उससे हमें सेटिस्फेक्शन मिलती है। तो जो लैंड लेबर है ये डिराइव्ड डिमांड है। डिमांड बेसिकली हम किस चीज़ की करते हैं, प्रोडक्ट की, और उस प्रोडक्ट की डिमांड को पूरा करने के लिए हमें इनकी जरूरत पड़ती है। इसीलिए इनकी थ्योरी जो है वो अलग होगी, जबकि प्रोडक्ट market की थ्योरी अलग होती है। सेकेंड कंडीशन ये है कि कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, जो लैंड और लेबर है इनको प्रोड्यूस करने का कोई कॉस्ट नहीं होता। लेबर को प्रोड्यूस करने में हमें कोई खर्चा नहीं लगा, लेबर की सर्विस का हम पैसे दे रहे हैं, है ना, लैंड को प्रोड्यूस करने का कोई खर्चा नहीं होता। इसी तरीके से लेकिन यहाँ पे प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करने का खर्चा होता है। तीसरा रीजन ये है कि जो लैंड लेबर है इनकी जो प्राइसिंग है वो होती है marginal productivity के बेस पर, यानी कि इनको यूज करने से हम कितना प्रोडक्ट बना पा रहे हैं उसके बेस पे होती है। लेकिन जो प्रोडक्ट market है उसकी प्राइसिंग किसके बेस पे होती है कि हम उनसे यूटिलिटी कितनी ले रहे हैं, कितनी यूटिलिटी हमें वो प्रोडक्ट प्रोवाइड करा रहा है, इसी हिसाब से उसकी डिमांड तय होती है। तो ये तीन कंडीशन मेन है जिसकी वजह से factor pricing हम अलग से पढ़ते हैं प्रोडक्ट प्राइसिंग पढ़ने के बाद। ओके, तो शुरू करते हैं। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे चार मेन कंडीशन हम पढ़ने वाले हैं। एक तो पहली कंडीशन है कि perfect competition हो जब प्रोडक्ट market में भी और फैक्टर market में भी। प्रोडक्ट market का क्या मतलब है, जहां पे हम अपने प्रोडक्ट बना के सेल कर रहे हैं, और फैक्टर market का क्या मतलब है, जहां से हम फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन खरीद रहे हैं। तो अगर दोनों ही market में perfect competition की सिचुएशन हो तब प्राइसिंग कैसे होगी। दूसरी कंडीशन होती है जब perfect competition हो फैक्टर market में, यानी जहां से हम लेबर लैंड खरीद रहे हैं, जब लेकिन इम्परफेक्ट कंपटीशन हो प्रोडक्ट market में। इम्परफेक्ट कंपटीशन का क्या मतलब है, monopoly हो अगर प्रोडक्ट market में, तब कैसे factor pricing होगी। इसी तरह अगर मोनोसोनी हो फैक्टर market में, इसका क्या मतलब है कि सिंगल बायर है हमारे पास, ठीक है, बट perfect competition है प्रोडक्ट market में, तो इस केस में factor pricing कैसे होगी। इसी तरह मोनोसोनी अगर फैक्टर market में है लेकिन monopoly होगी हमारी प्रोडक्ट market में, तब factor pricing कैसे होगी। तो ये चारों सिचुएशन होती है और ये चारों ही बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम से इनमें से क्वेश्चन पूछा जाता है और मैक्सिमम बच्चे इस चीज़ को या तो रट के जाते हैं या उन्हें कोई आइडिया ही नहीं होता कि इसका आंसर कैसे देना है। तो इसे ध्यान से पढ़िएगा। इस वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं ये है वीडियो नंबर टू और इस वीडियो में हम बात करेंगे जब perfect competition हो बोथ प्रोडक्ट market में भी और factor market में भी। तो शुरू करते हैं। देखिए हमने क्या पढ़ा है कि हमारी फर्म जो है वो तब तक लेबर हायर करती रहेगी जब तक वेजेस जो है किसके इक्वल ना हो जाएं, marginal productivity के इक्वल ना हो जाएं। ठीक है, अब मान लीजिए वेजेस है एक सौ अस्सी रुपीज और marginal productivity जो है वो ट्वेंटी यूनिट है। marginal productivity का क्या मतलब है कि एक एक्स्ट्रा लेबर लगाने से ट्वेंटी यूनिट की प्रोडक्शन हो रही है। अब हम डायरेक्ट इससे तो नहीं बता सकते कि ये इक्वल हुए कि नहीं हुए, तो इक्वल करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, वैल्यू देखनी पड़ेगी इस ट्वेंटी यूनिट की, यानी कि बीस यूनिट जो उसने प्रोड्यूस करी वो कितने में सेल हो रही है। मान लीजिए प्राइस है नौ रुपये, तो ये सेल हो रही है एक सौ अस्सी रुपये की। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मार्जिनल प्रोडक्ट वेजेस के इक्वल है, और जो ये हमने marginal productivity को प्राइस से मल्टीप्लाई किया इसे हम कहते हैं वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट। तो या तो आप कह लीजिए वेजेस इक्वल है मार्जिनल प्रोडक्ट के, या फिर आप कह लीजिए वेजेस इक्वल है वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट के, एक ही बात हो गई यहाँ पे। अब ये वैल्यू ऑफ marginal productivity हमने कैसे निकाली, मार्जिनल प्रोडक्ट को हमने प्राइस से मल्टीप्लाई किया, प्राइस का मतलब है हमने एवरेज रेवेन्यू से मल्टीप्लाई किया। लेकिन आप कहेंगे सर हमने marginal productivity को मार्जिनल रेवेन्यू से क्यों नहीं मल्टीप्लाई किया, यानी कि मार्जिनल रेवेन्यू तो हमने पढ़ा है कि एक्स्ट्रा यूनिट सेल होने से कितना रेवेन्यू मिलता है। ठीक है, अब जो एक्स्ट्रा यूनिट इन्होंने एक एक्स्ट्रा लेबर लगाने से बनाई है, तो यानी कि हमें इसे मार्जिनल रेवेन्यू से मल्टीप्लाई करना चाहिए था, बिल्कुल सही बात है। और जब हम मार्जिनल प्रोडक्ट को मार्जिनल रेवेन्यू से मल्टीप्लाई करते हैं तो वो वैल्यू आती है मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट, और वेजेस जो हैं वो या तो मार्जिनल प्रोडक्ट के इक्वल होने चाहिए या फिर कह लीजिए मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के इक्वल होने चाहिए। ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है, लेकिन हमें पता है कि perfect competition के केस में मार्जिनल रेवेन्यू और एवरेज रेवेन्यू क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो कह लीजिए marginal revenue product is equal to में वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट होगा perfect competition के केस में। ओके, तो हम कह सकते हैं कि वेजेस जब वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट के इक्वल है या मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के इक्वल है तब तक हमारी फर्म क्या कर सकती है, हायर कर सकती है, क्योंकि ये उसकी इक्विलिब्रियम सिचुएशन होगी। अब हम देख लेते हैं कैसे perfect competition के केस में एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू सेम होते हैं और कैसे इम्परफेक्ट कंपटीशन के केस में एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू डिफरेंट होते हैं। देखिए हमने ये पढ़ा हुआ है पहले भी कि अगर मान लीजिए perfect competition की सिचुएशन है, ओके, और प्राइस हमें दिया हुआ है सिक्सटीन रुपीज़, तो एक यूनिट सोल्ड होने से जो कि सोलह रुपये की है, हमारा टोटल रेवेन्यू कितना हो गया सोलह रुपये, और मार्जिन रेवेन्यू कितना हो गया, मार्जिन रेवेन्यू मतलब एक एक्स्ट्रा यूनिट सोल्ड होने से कितना रेवेन्यू मिला, तो सोलह रुपये ही मिला, तो यहाँ पे मार्जिन रेवेन्यू भी सिक्सटीन होगा। इसी तरह एक एक्स्ट्रा यूनिट जब हम सेल करेंगे तब भी प्राइस कितना है, सिक्सटीन रुपीज़ है, क्योंकि हमें पता है perfect competition के केस में जो फर्म्स होती हैं वो प्राइस टेकर होती हैं, उनका प्राइस पे कोई इन्फ्लुएंस नहीं होता, तो प्राइस perfect competition के केस में सेम रहता है या फिर एवरेज रेवेन्यू कह लीजिए सेम रहता है। तो हमारा टोटल रेवेन्यू कितना हो गया, दो यूनिट सेल करने पे थर्टी टू रुपीज़, यानी कि एक एक्स्ट्रा यूनिट सेल करने पे हमें कितना चेंज आया, सोलह रुपये का ही चेंज आया। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एवरेज रेवेन्यू या फिर कह लीजिए प्राइस सेम का सेम रहेगा और मार्जिनल रेवेन्यू भी सेम रहेगा। और perfect competition के केस में average revenue is equal to में मार्जिनल रेवेन्यू होगा या फिर कह लीजिए प्राइस इज इक्वल टू में मार्जिनल रेवेन्यू होगा। तो यहाँ पे अगर हम फिगर देखें तो एवरेज रेवेन्यू और मार्जिनल रेवेन्यू क्या है, सेम है, या फिर कह लीजिए प्राइस इक्वल टू में average revenue is equal to में मार्जिनल रेवेन्यू है perfect competition के केस में।
ये तो होगी perfect competition की बात। अब अगर हम इम्परफेक्ट कंपटीशन की बात करें तो इम्परफेक्ट कंपटीशन में क्या होता है, फर्म्स का प्राइस पे कंट्रोल होता है और अगर वो ज़्यादा से ज़्यादा यूनिट सेल करना चाहती हैं तो उसको प्राइस क्या करना पड़ेगा, अपना कम करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए प्राइस हमने दिया हुआ है सिक्सटीन रुपीज़ या फिर कह लीजिए एवरेज रेवेन्यू दिया है सिक्सटीन रुपीज़। जब उसने पहली यूनिट सेल करी तो सोलह रुपये के हिसाब से करी तो उसको टोटल रेवेन्यू सोलह रुपये मिला, तो मार्जिन रेवेन्यू भी सोलह हो गया क्योंकि एक एक्स्ट्रा यूनिट सोल्ड करने से उसे सोलह रुपये ही मिला है, तो मार्जिन रेवेन्यू भी सिक्सटीन हो गया। अब मान लीजिए वो दो यूनिट सेल करना चाहता है तो पर इम्परफेक्ट कंपटीशन के केस में उसे अपना प्राइस क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो उसने अपना प्राइस कितना कर लिया, पंद्रह रुपये कर लिया। अब दो यूनिट सेल करने से उसको थर्टी रुपीज़ बने, फिफ्टीन मल्टीप्लाई विद टू थर्टी, तो एक्स्ट्रा कितने बने उसे, चौदह रुपये। तो मार्जिन रेवेन्यू कितना हो गया हमारा इस केस में, फोर्टीन रुपीज़। इसी तरह अगर वो और ज़्यादा सेल बढ़ाना चाहता है तो फिर वो प्राइस अपना कम कर रहा है, तो तीन यूनिट सेल करने पे उसको कितने बन गए, चौदह तीये बयालीस रुपये बन गए। तो एक्स्ट्रा कितने बने उसे, तीस से बयालीस हो गए, बारह रुपये। तो आप देख सकते हैं इस केस में क्या होता है, एवरेज रेवेन्यू भी कम होता जा रहा है और मार्जिन रेवेन्यू भी कम होता जा रहा है, लेकिन एवरेज रेवेन्यू जो है वो ज़्यादा होता है मार्जिन रेवेन्यू से, और मार्जिन रेवेन्यू घटते घटते जीरो भी हो जाता है और उसके बाद माइनस भी हो जाता है। तो इसका डायग्राम जो होता है वो ऐसे होता है, ये एवरेज रेवेन्यू कर्व है, ये मार्जिन रेवेन्यू कर्व है। तो हम कह सकते हैं इम्परफेक्ट कंपटीशन के केस में एवरेज रेवेन्यू और मार्जिन रेवेन्यू दोनों अलग अलग होते हैं। तो अगर हम मार्जिनल प्रोडक्ट को एवरेज रेवेन्यू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमारे पास आता है वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट। उसी तरह हम मार्जिनल प्रोडक्ट को मार्जिन रेवेन्यू से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो हमारे पास आता है मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट। और perfect competition के केस में value of marginal product equal होगा मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के। लेकिन इम्परफेक्ट कंपटीशन के केस में क्या होगा, एवरेज रेवेन्यू ज़्यादा होगा। अब एवरेज रेवेन्यू ज़्यादा है तो वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट ज़्यादा होगा मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट से, वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट ज़्यादा होगा मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट से। तो ये बातें हमें पता चल गई। अब हमने एवरेज रेवेन्यू भी देख लिया, मार्जिन रेवेन्यू भी देख लिया, मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व देख लेते हैं कैसी होती है। देखिए इसके बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ये हमारी मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व है, ये हमारी एवरेज प्रोडक्ट कर्व है, ये हमारी टोटल प्रोडक्ट कर्व है। जैसे जैसे हम ज़्यादा लेबर बढ़ाते चलते हैं मार्जिनल प्रोडक्ट बढ़ता है, फिर ये घटना शुरू हो जाता है। यहाँ पे ये एवरेज प्रोडक्ट के इक्वल हो जाता है और यहाँ पे आके जीरो होके माइनस में चला जाता है। और जहाँ पे मार्जिन प्रोडक्ट जीरो होता है टोटल प्रोडक्ट मैक्सिमम होता है। ये सब कुछ हम प्रोडक्ट market में कर चुके हैं तो अलग से करने की जरूरत नहीं है। मेन जानने वाली बात थी कि मार्जिन प्रोडक्ट कर्व कैसी होती है, ये मैंने आपको बता दिया, ये ऐसी होती है, ये हम प्रोडक्ट market में कर चुके हैं। अगर इसे एक्सप्लेन करने लगे तो इसके लिए अलग से एक लेक्चर लग जाएगा। ओके, तो अब हमें तीन चीज़ें पता लगी। पहली, perfect competition के केस में एवरेज रेवेन्यू मार्जिन रेवेन्यू के इक्वल होता है और कर्व ऐसे होती है। इम्परफेक्ट कंपटीशन में ऐसे होती है और एवरेज रेवेन्यू ज़्यादा होता है मार्जिन रेवेन्यू से, और हमारी मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व ऐसी होती है। ठीक है, अब अगर हमने मार्जिनल प्रोडक्ट को मल्टीप्लाई कर दिया एवरेज रेवेन्यू से तो हमारे पास आ जाएगा वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट। और perfect competition के केस में वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट किसके इक्वल होता है, मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के। तो अगर हम इस कर्व को यानी कि मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व को मल्टीप्लाई करके एवरेज रेवेन्यू या मार्जिनल रेवेन्यू से निकालें तो हमारे पास कर्व कैसी आएगी, ऐसी आएगी। बस ये कर्व इससे क्या होगी, ऊंची होगी थोड़ी, क्योंकि इसकी वैल्यू ज़्यादा होगी मार्जिनल प्रोडक्ट से ज़्यादा होगी मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट की, क्योंकि हमने मल्टीप्लाई किया है एवरेज रेवेन्यू या मार्जिनल रेवेन्यू को।
ठीक है। तो ये आ गई हमारी value of marginal product curve या फिर कह लीजिए marginal revenue product curve perfect competition के केस में। जबकि इम्परफेक्ट कंपटीशन के केस में क्या होगा, वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट ज्यादा होगी, मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट कम होगी, यानी कि value of marginal product curve ऊंची होगी मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट कर्व से, क्योंकि एवरेज रेवेन्यू ज्यादा होता है इम्परफेक्ट कंपटीशन के केस में मार्जिनल रेवेन्यू से। अब आपको दोनों केस में पता लग गया कि मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व और मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट कर्व कैसी होती हैं। क्योंकि हम यहाँ पे perfect competition का केस कर रहे हैं इसलिए हमें यहाँ पे सिर्फ इस डायग्राम से लेना देना है। तो ये आ गया हमारे पास value of marginal product curve या फिर मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट कर्व, ये हमने अभी तक जाना। अब प्रोडक्ट market की बात हमने कर ली, अब factor market की हम बात कर लेते हैं। मान लीजिए वेजेस की जो वैल्यू है, वेजेस है फोर्टी रुपीज, हाइपोथेटिकल नंबर हम मान रहे हैं, एक लेबर को हायर करने का जो प्राइस है वो चालीस रुपये है, यानी वेजेस जो है वो चालीस रुपये हैं। जब फर्म ने एक यूनिट हायर करी तो उसको कितना फैक्टर कॉस्ट लगेगा, चालीस रुपये लगेगा, यानी कि टोटल फैक्टर कॉस्ट कितना आ गया उसका, चालीस रुपये। वहीं पे अगर एक एक्स्ट्रा यूनिट वो हायर कर ले, दो लेबर कर ले, तो फैक्टर कॉस्ट कितना है, चालीस रुपये ही है। टोटल फैक्टर कॉस्ट कितना हो गया उसका, अस्सी रुपये हो गया। तो कितना चेंज आ गया एक एक्स्ट्रा लगाने से, चालीस रुपये का चेंज आ गया, ठीक है। इसे हम कहेंगे मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट। एक एक्स्ट्रा हायर करने से मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट कितना आया, चालीस रुपये आया। ये टोटल फैक्टर कॉस्ट है, इसे टोटल फिक्स्ड कॉस्ट मत मान लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हम फैक्टर कॉस्ट की बात कर रहे हैं क्योंकि फैक्टर क्या है हमारा, लेबर है। इसी तरह जब एक एक्स्ट्रा लेबर वो और लगाएगा तो फिर उसे कितना देना पड़ेगा, चालीस रुपए देना पड़ेगा। टोटल फैक्टर कॉस्ट कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा, और मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट कितना हो जाएगा, फिर चालीस हो जाएगा। देखिए perfect competition के केस में जब आपने देखा था कि प्राइस क्या था, सिक्सटीन था, जो प्राइस था वो वैसा का वैसा था क्योंकि perfect competition था, फर्म का कंट्रोल नहीं था, तो प्राइस किसके इक्वल था, मार्जिनल रेवेन्यू के इक्वल था, ये मैंने आपको बताया था। और प्राइस को ही हम एवरेज रेवेन्यू कहते हैं, ठीक है, क्योंकि फर्म का कंट्रोल नहीं था इसलिए प्राइस सेम का सेम रहेगा और प्राइस किसके इक्वल रहेगा, मार्जिनल रेवेन्यू के इक्वल रहेगा। सेम ही इस केस में होता है क्योंकि यहाँ पे factor market है, वेजेस पे कंट्रोल नहीं है फर्म का, वेजेस को वो चेंज नहीं कर सकते, तो वेज जो है वो सेम के सेम रहेंगे, वेजेस एज इट इज रहेंगे, जैसे प्रोडक्ट market के केस में प्राइस सेम के सेम रहे थे। और यहाँ पे भी वेजेस किसके इक्वल रहेंगे, मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट के इक्वल रहेंगे, जैसे प्राइस हमारा मार्जिनल रेवेन्यू के इक्वल रहा था। यहाँ पे आप देख सकते हैं वेजेस जो है चालीस रुपये ही है, इसीलिए हमारा मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट में कोई चेंज नहीं आ रहा। एक्स्ट्रा लेबर लगाने से उसे चालीस रुपये ही देने पड़ रहे हैं क्योंकि वेजेस पे कंट्रोल ही नहीं कर सकता, वेजेस फिक्स रहेंगे हमारे, इसीलिए वेजेस इज इक्वल टू में मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट है, जैसे हमारा प्राइस इज इक्वल टू में मार्जिनल रेवेन्यू था। और जैसे प्रोडक्ट market में प्राइस को एवरेज रेवेन्यू कहते हैं, वैसे factor market में वेजेस को क्या कहेंगे, एवरेज फैक्टर कॉस्ट। तो हम कह सकते हैं वेजेस इज इक्वल टू में मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट रहते हैं और वेजेस को ही हम एवरेज फैक्टर कॉस्ट कहते हैं। तो एक चीज हमें यहाँ पे पता लग गई कि हमारी वेजेस इज इक्वल टू में मार्जिनल फैक्टर कॉस्ट होएगा या फिर कह लीजिए इक्वल टू में एवरेज फैक्टर कॉस्ट रहेगा। अब हमने देखना है इक्विलिब्रियम कहाँ पे होगा, और इक्विलिब्रियम के बारे में हमें ऑलरेडी पता है, हमने पहले भी पढ़ा है। इक्विलिब्रियम वहां पे होता है जहां पे वेजेस किसके इक्वल हो, मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के इक्वल हो। ये हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं। जहां पे वेजेस मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के इक्वल होंगे वहां पे हमारी फर्म का इक्विलिब्रियम होगा। अब आप कहेंगे सर यहाँ पे ये कर्व जो है ऐसी है, लेकिन हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था कि मार्जिनल प्रोडक्ट कर्व ऐसे होती है और यहाँ पे वेजेस इक्वल होते हैं, ये इक्विलिब्रियम पॉइंट होता है। देखिए रियल टर्म में क्या होता है कि मार्जिनल प्रोडक्ट हमारा पहले बढ़ता है, मैक्सिमम पे जाता है, फिर जीरो पे जाता है, फिर माइनस में जाता है। यहाँ पे हमने पढ़ा था सिर्फ घटने वाले पोर्शन को, ठीक है। रियल में जब हम देखेंगे तो ये पहले बढ़ता है फिर घटता है, ठीक है, हमारा मार्जिनल प्रोडक्ट, इसीलिए ये कर्व ऐसी है। अब जानने वाली बात यह है कि इक्विलिब्रियम तो यहाँ पे भी बन रहा है, यहाँ पे भी बन रहा है, है ना। देखिए हमने प्रोडक्ट market के केस में क्या पढ़ा था कि margin revenue is equal to में मार्जिनल कॉस्ट होना चाहिए, ओके। इसी तरह यहाँ पे होता है कि वेजेस या फिर कह लीजिए मार्जिनल फिक्स्ड कॉस्ट किसके इक्वल होना चाहिए, मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के इक्वल होना चाहिए। ये हमने पढ़ लिया है पिछली वीडियो में कि मार्जिनल फिक्स्ड कॉस्ट यानी कि वेजेस किसके इक्वल होंगे, मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के इक्वल होंगे। वहां पे सेकंड कंडीशन क्या आती कि marginal cost curve marginal revenue curve को नीचे से कट करनी चाहिए। यहाँ पे कंडीशन क्या है कि marginal revenue product curve marginal fix cost curve को ऊपर से कट करनी चाहिए। तो ये दोनों कंडीशन होती है, एक तो मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट इक्वल होना चाहिए मार्जिनल फिक्स कॉस्ट के, यानी कि मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट इक्वल होना चाहिए मार्जिनल फिक्स कॉस्ट के, या फिर कह लीजिए वेज रेट के, जो हम पढ़ चुके हैं। ये नेसेसरी कंडीशन है बट सफिशिएंट कंडीशन नहीं है। सफिशिएंट कंडीशन क्या है कि marginal product curve marginal revenue product curve cut करनी चाहिए मार्जिनल फिक्स कॉस्ट कर्व को ऊपर की साइड से। अब आप कहेंगे कि सर ये आपने कहाँ से लाए कि भाई कि ऊपर से ही कट करनी चाहिए, ऐसा क्यों है कि नीचे से कट नहीं करनी चाहिए? देखिए ये इक्विलिब्रियम पॉइंट हम मान लेते हैं। अगर हमारी फर्म इससे ज़्यादा वर्कर यहाँ पे लगाए, इस इक्विलिब्रियम पॉइंट से ज़्यादा वर्कर लगाए, तो आप देख सकते हैं उसको यहाँ पे मार्जिन रेवेन्यू ज़्यादा मिल रहा है जबकि वेजेस कम देने पड़ रहे हैं, तो वो यहाँ पे लेबर एम्प्लॉय करना क्यों बंद करेगा, वो बढ़ाता चलेगा यहाँ पे, क्योंकि उसको रेवेन्यू ज़्यादा मिल रहा है जबकि वेजेस उसे कम देने पड़ रहे हैं। लेकिन इस पॉइंट के बाद अगर मान लीजिए वो इतनी लेबर लगाता है तो यहाँ पे उसको रेवेन्यू कम मिल रहा है लेकिन वेजेस ज़्यादा देने पड़ रहे हैं, इसलिए वो यहाँ पे इससे ज़्यादा लेबर एम्प्लॉय करने बंद कर देता है, वो इतने ही लेबर एम्प्लॉय करेगा, इसलिए ये इक्विलिब्रियम पॉइंट होता है। तो इक्विलिब्रियम पॉइंट कौन सा होगा, जहाँ पे वेजेस इक्वल होंगे मार्जिन रेवेन्यू प्रोडक्ट के और margin revenue product curve wages curve को ऊपर से कट करेगी, या फिर कह लीजिए मार्जिनल फिक्स कॉस्ट कर्व को ऊपर से कट करेगी। अब हमें क्या पता है कि wages equal to marginal fixed cost होते हैं और वेजेस को ही हम एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कहते हैं, ठीक है। जैसे price equal to marginal revenue होता था और प्राइस को ही हम एवरेज रेवेन्यू कहते थे प्रोडक्ट market के केस में, वैसे ही factor market में होता है कि वेजेस इक्वल टू में मार्जिनल फिक्स्ड कॉस्ट होते हैं और वेजेस को ही हम एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कहते हैं। ये मैंने आपको समझा दिया। अब perfect competition के केस में क्या था, इक्विलिब्रियम पॉइंट पे मार्जिनल रेवेन्यू या फिर एवरेज रेवेन्यू किसके इक्वल होगा, marginal cost and average cost के इक्वल होता है। यहाँ पे क्या होता है कि इक्विलिब्रियम पे क्या होगा, वेजेस या फिर कह लीजिए मार्जिनल फिक्स कॉस्ट किसके इक्वल होंगे, वैल्यू ऑफ marginal productivity या फिर कह लीजिए मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के इक्वल होंगे, यानी कि इस पॉइंट पे होंगे। तो ये होगी इक्विलिब्रियम की कंडीशन जब factor market और प्रोडक्ट market दोनों में क्या हो, perfect competition हो। तो ये सारी चीजें हमें याद रखनी है। पहली चीज क्या हमें याद रखनी है कि perfect competition के केस में वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट और मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट सेम होता है। मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया क्यों सेम होता है, ठीक है। और ये स्लोप इसका पहले बढ़ता है फिर नीचे की तरफ घटता है। और दूसरी बात मैंने आपको बताई कि वेज रेट को ही हम एवरेज फिक्स्ड कॉस्ट कहते हैं और average fixed cost is equal to marginal fixed cost होता है जब हम प्रोडक्ट market की बात कर रहे हो perfect competition में। और इक्विलिब्रियम कहाँ पे होता है, जहाँ पे मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट इक्वल है मार्जिनल फिक्स कॉस्ट के या फिर कह लीजिए वेजेस के, ओके।
और marginal revenue product curve cut कर रही है मार्जिनल फिक्स कॉस्ट कर्व को या फिर वेज कर्व को ऊपर वाली साइड से। ये दो इक्विलिब्रियम कंडीशन है। और इक्विलिब्रियम पॉइंट पे क्या होगा, हमारे वेजेस या फिर एवरेज फिक्स कॉस्ट या फिर मार्जिनल फिक्स कॉस्ट इक्वल होगा वैल्यू ऑफ मार्जिनल प्रोडक्ट के और मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्ट के। तो आई होप आप लोगों को perfect competition का केस समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन है प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलिएगा। और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में जब जहाँ पे हम दूसरी कंडीशन चेक करेंगे। तब तक बी सेफ, कीप लर्निंग, जय हिंद, धन्यवाद।